Hello students, I am Jitendra Kumar Sharma, your maths teacher. Today we will continue with our chapter number 12 of class 1. और जो हमारा चैप्टर नंबर 12 है उसका नेम क्या है? उसका नेम है Daily Routine. हर बच्चे का जो गुड बॉयज़ होते हैं उनका कोई ना कोई Daily Routine ज़रूर होता है। जैसे उन्हें किस टाइम पे क्या काम करना होता है, वो कौन सा काम किस सीक्वेंस में कर रहे हैं, ये सब चीज़ें उनकी Daily Routine में इंक्लूड होती हैं। डियर स्टूडेंट्स, हमें मैथ्स में Daily Routine की नेसेसरी कहाँ हुई? क्योंकि हम ये देखते हैं कि जो हमारा Daily Routine चैप्टर होता है वो हम कहाँ पढ़ते हैं, वो हम हमारी ईवीएस पार्ट्स में पढ़ते हैं, पढ़ते हैं ना। जब हम इन्वायरमेंट स्टडी पढ़ते हैं तो वहाँ पे हमें मिलता है Daily Routine टॉपिक। बट हमें मैथ्स में इसकी क्या इंपॉर्टेंस है, हमारे जो मैथ्स क्लास हैं उनमें हमने Daily Routine को क्यों इंक्लूड किया है? डियर स्टूडेंट्स, Daily Routine में एक सीक्वेंस होता है, यानी कोई भी का वर्क जो हम करते हैं वो एक सीक्वेंस वाइज करते हैं। लाइक देखिए, जैसे हम सुबह उठते हैं उसके बाद में हम हमारे जो रोज़ाना के डेली रूटीन्स के वर्क हैं उन्हें पूरा करते हैं। आफ्टर that हम हमारे जो टीथ हैं उन्हें ब्रश करते हैं। आफ्टर that हम बात के बात करते हैं और फिर हम हमारे अदर वर्क जैसे लाइक ड्रेसअप करना, इट लंच लेना, ब्रेकफास्ट करना, ये सब चीज़ें एक रूटीन में करते हैं, करते हैं ना। अगर हम इन्हें रूटीन में नहीं करते तो वो सीक्वेंसली नहीं होती और हम उन्हें Daily Routine नहीं कह सकते। इस सीक्वेंस को समझने के लिए ही इस टॉपिक को हमने हमारी मैथ्स क्लास में इंक्लूड किया है। तो चलिए Daily Routine को समझते हैं और डिस्कस करते हैं कि Daily Routine में कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ होती हैं एंड जो अदर पार्ट्स होंगे इस चैप्टर के उनमें हम कुछ एक्सरसाइज भी करेंगे। तो चलिए सबसे पहले एक लुक लेते हैं कि जो Daily Routine होता है वो होता कैसा है। तो चलो डिस्कस करते हैं आवर Daily Routine. और आप भी यहाँ इमेजेस को देख करके ये फाइंड आउट करेंगे कि क्या आप भी सीक्वेंस वाइज काम करते हैं, अदरवाइज आपका कोई Daily Routine नहीं है तो you should create a Daily Routine. चलो देखते हैं। सबसे पहले जैसा हम इस इमेज में देख पा रहे हैं, फर्स्टली ये प्यारी सी बच्ची है जो बैकअप यानी उठ चुकी है। तो सबसे पहले क्या होता है, early in the morning right time पर, एक पर्टिकुलर टाइम पर हम हमारी नींद को पूरी करके उठ जाते हैं, जैसा कि यहाँ हम इमेज में देख पा रहे हैं। उठने के बाद में हम जैसे फ्रेश होना वगैरह वगैरह जो काम होते हैं वो करते हैं। एंड आफ्टर that उसके बाद में हम क्या करते हैं, जैसे यहाँ हम देख पा रहे हैं ब्रशिंग। ओके, ये प्यारी सी गुड़िया क्या कर रही है अब, अब ये ब्रश कर रही है और हमें भी हमारे टीथ को ब्रश करना चाहिए, और वो भी कितने टाइम, ट्वाइस, टू टाइम करना चाहिए ना। क्यों करना चाहिए टू टाइम और कब कब करना चाहिए? देखिए, एक तो अर्ली इन द मॉर्निंग जैसे हम उठे फ्रेश वगैरह हुई, उसके बाद में हम हमारी ब्रशअप का कार्य कर सकते हैं। एंड जब हम बेड गो टू बेड यानी सोने के लिए जाते हैं, बिफोर दैट उससे पहले हम क्या करेंगे, ब्रशअप करेंगे। क्यों करना चाहिए? देखिए, जैसे हम रात को सोते हैं तो हमारे माउथ में कई सारे जर्म्स क्रिएट हो जाते हैं। इसीलिए सुबह उठते ही हमने क्या किया, ब्रशअप किया और वो क्या हो गए, वो सब डिस्ट्रॉय हो गए, वो सब नष्ट हो गए। उसके बाद में क्या होता है, पूरे दिन हम खाना वाना खाते हैं, लंच लिया हमने, डिनर किया, ब्रेकफास्ट वगैरह सब किए। फिर रात को जब हम सोने जाते हैं उससे पहले अगर हम ब्रश करते हैं तो पूरे दिन की जो भी जम्स होंगे हमारे मुँह में या दांतों पे, वो क्या होंगे, वो नष्ट हो जाएंगे, वो ख़त्म हो जाएंगे, ठीक है, फिनिश हो जाएंगे। सो हमें दिन में कितने टाइम करनी चाहिए ब्रश, टू टाइम करनी चाहिए, एक मॉर्निंग में और एक before going to bed. Okay, तो यहाँ पर हमने देखी अगली एक्टिविटी, वो क्या थी, ब्रश अप। चलिए नेक्स्ट अप, इसके बाद में यहाँ हम देख पा रहे हैं टेक ए बात। और बात क्यों ज़रूरी है, क्यों इंपॉर्टेंस है बात की, बिकॉज बात करने से जो हमारे, आ, जो बॉडी पर जैम्स होंगे वो क्या होंगे, वो नष्ट हो जाएंगे, वो सब फिनिश हो जाएंगे और हम हेल्दी रहेंगे। इसीलिए हमें वॉश ये बात हमें डेली करना चाहिए और ये हमारे Daily Routine का एक पार्ट है, इंपॉर्टेंट पार्ट है। चलिए देखते हैं इसके बाद में आफ्टर इट, इसके बाद में हमने बात कर लिया तो अब हम क्या करेंगे, अब हम हमारा ड्रेसअप करेंगे। प्रॉपर साफ सुथरे जो मतलब नीट एंड क्लीन जो हमारी प्रॉपर ड्रेसअप होगी उसे हम वियर करेंगे। आफ्टर दैट हम ब्रेकफास्ट लेंगे और ब्रेकफास्ट कैसा होना चाहिए, क्या ब्रेकफास्ट में हम पिज़्ज़ा बर्गर जैसी चीज़ें खा सकते हैं? नहीं ना, ब्रेकफास्ट हमारा हेल्दी होना चाहिए। मिल्क हम कह सकते हैं, उसमें हम फ्रूट्स ले सकते हैं, ऐसी चीज़ें हमें खानी चाहिए। तो ये था हमारा ब्रेकफास्ट टाइम। ब्रेकफास्ट के आफ्टर हम अच्छे से प्रॉपर यूनिफॉर्म में आ चुके हैं, तो अब हम चलेंगे हमारी स्कूल। सो नेक्स्ट इमेज में आप देख पा रहे हैं हम पहुंच चुके हैं कहाँ पे, स्कूल पहुंच चुके हैं। ये हमारे Daily Routine का सीक्वेंस चल रहा है डियर स्टूडेंट्स। स्कूल पहुंचने के बाद में वहाँ पे हम क्या करते हैं, वहाँ पे हमें टीचर मैम, टीचर सर सब अच्छे से पढ़ाते हैं, हम लर्न करते हैं, अंडरस्टैंड करते हैं, है ना, नॉलेज ग्रेसअप करते हैं। तो यहाँ पर अब देख पा रहे हैं स्कूल में सभी क्या कर रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं। स्कूल में हमने लंच भी लिया, हम थोड़ा सा खेलते भी हैं एंड आफ्टर दैट जैसे ही स्कूल ऑफ होता है हम हमारी व्हीकल जो भी बस है या फिर हम बाइसिकल या फिर ऑन फुट जैसे भी हम स्कूल से घर पहुंचते हैं हम घर पे पहुंच जाते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स यहाँ आपने देखा ये सारे जो इमेजेस थे ये हमें इंडिकेट करते हैं आवर जो Daily Routine है उसके बारे में। तो चलिए हमने ये सबको डिस्कस कर लिया और आप ये भी समझ चुके हैं कि हमें Daily Routine बनाना क्यों है, क्योंकि इससे हमारा टाइम भी बचता है और सारे काम सीक्वेंसली होते हैं और हम हेल्दी भी रहते हैं। क्यों रहते हैं? क्योंकि हमने अगर किसी दिन ब्रश नहीं किया सो हमारे जो टीथ हैं वो कैसे हो जाएंगे, वो क्लीन नहीं रहेंगे और कई सारे जो मतलब जर्म्स हैं वो हमारे मुंह में आ जाएंगे और हम बीमार हो जाएंगे। इसीलिए Daily Routine के सभी वर्क हमें प्रॉपर वे में करने चाहिए। तो चलो हमने इनके बारे में डिस्कस तो कर लिया, अब हम करने क्या वाले हैं, अब हम एक एक्सरसाइज करेंगे और वो एक्सरसाइज क्या है देखिए, look at the picture and tell your daily routine. जैसा कि आपने सारी पिक्चर्स को देखा है और आप अंडरस्टैंड भी कर चुके हैं कि Daily Routine होता क्या है। अब आपको यहाँ बताना है कि जो आपका Daily Routine है वो कैसा है। सो, आप अपनी नोटबुक में अपनी Daily Routine की जो सीक्वेंस वाइज वर्क हैं उनको सीक्वेंस से लिखेंगे। लाइक जैसे आप कितनी बजे उठते हैं, सबसे उठने के बाद में आप क्या-क्या कार्य करते हैं, कौन-कौन से वर्क करते हैं, उन सब के बारे में आप बताएंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, आज के हमारे पार्ट वन में हमने डिस्कस किया अबाउट Daily Routine और इसी के साथ हम मिलेंगे आपसे अगली पार्ट में और वहाँ पर हम डिस्कस करेंगे अबाउट आवर एक्सरसाइज और Daily Routine पर डिपेंड होने वाली जो सीक्वेंस है उसका हम मैथमेटिक्स में कहाँ यूज़ करने वाले हैं उन सब के बारे में। तो dear students, keep learning, keep practicing, see you soon in next class. Thank you.